Hello everyone, welcome back to seema's magic kitchen. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ cake का डिज़ाइन, वो भी वाइट कलर में है। customer को फुल ऑन white cake चाहिए था, उसके ऊपर डिज़ाइन भी जो fondant का हम करने वाले हैं वो भी वाइट कलर का ही होने वाला है। तो गैस करिए कौन सी थीम हो सकती है। और बहुत ही अच्छी थीम है, बहुत ही प्यारी थीम है, बच्चों के लिए ही है ये थीम। और आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आपको सारी चीज़ें बताने वाली हूँ कि आप अपनी cake का जो टेस्ट है कैसे डेवलप कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने वन के जी का स्पॉन्ज ले लिया है। सेवन इंच के मोल्ड में मैंने इसको बेक कर लिया था। उसके बाद इसको तीन लेयर में मैंने कट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे cake का टेस्ट बढ़ाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया था butterscotch का मैंने क्रश लिया है, यहाँ पे मालास का है, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। उसके बाद मैंने डाल दिया इसके ऊपर छोटे छोटे से हमारे जो butterscotch के जो नट्स होते हैं वो डाल देंगे। इससे दोनों का जो फ्लेवर है बहुत ही एनहेंस होता है और cake का स्वाद ही बहुत ही अमेजिंग तरीके से बढ़ जाता है। आप घर पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए ये सब डाल के, और cake का टेस्ट तो अमेजिंग होता ही होता है। और इससे अगर आप customer को देते हो इस तरीके से बना के तो आपकी सेल भी बढ़ जाती है और customer आपसे री ऑर्डर भी करेगा। अगर cake का टेस्ट उनको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया तो बाहर से कभी cake नहीं खरीदेगा, हमेशा आपको ही ऑर्डर देगा। तो इसलिए अपनी cake का जो टेस्ट है सबसे पहले वो डेवलप करना है और cake का जो टेस्ट कैसे बढ़ाते हैं ये आज मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। अगर आपको whipped cream बनाना नहीं आता है तो इसकी वीडियो की जो लिंक है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मैंने थोड़े दिन पहले ही अपलोड किया, वहाँ से आप देख सकते हो परफेक्ट whipped cream कैसे बनती है। आपकी कभी भी मेल्ट नहीं होगी, सही तरीके से मैंने आपको उसमें बताया है, तो आप वहाँ जाके देख सकते हो। उसकी लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूँगी। फाइनल आइसिंग करने के बाद मैंने cake को फ्रिज में रख दिया है सेट होने के लिए, क्योंकि 15 से 20 मिनट या एक से डेढ़ घंटा आप फ्रिज में रख सकते हो, बहुत जितना टाइम मिले आपको। जब हम कैरेक्टर या फिर जो भी डिज़ाइन हम उसके ऊपर डालते हैं तो वो मेल्ट नहीं होता जल्दी से, क्योंकि cake का जो क्रीम है टॉप से वो अच्छे से ड्राई होने लग जाता है इस वजह से। cake की क्रीम परफेक्ट तरीके से अगर बनती है तो कभी भी आपके कैरेक्टर स्लिप नहीं होते हैं, तो इस चीज़ का सबसे पहले ध्यान रखना है। स्टेप बाय स्टेप मैंने वीडियो में बताया है, बस उस तरीके से अपनी क्रीम बना के रेडी कर लेनी है। तो यहाँ पे हम 10th birthday cake बना रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ पे मैंने बॉय बनाया है, टेन ईयर का बॉय है। तो उसके लिए यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से मैं यहाँ पे बना रही हूँ। ये थीम हमारी जो है वो कराटे वाली थीम है। तो बच्चा कराटे में जाता है और उनकी मदर ने बोला कि हमें कराटे थीम ही चाहिए, वो भी ब्राउन बेल्ट में। तो मैंने उनके लिए यहाँ पे ये वाली बना दी। तो उसको हम अभी कराटे की जो ड्रेस है कैसे पहनानी है आप यहाँ देख सकते हो किस तरीके से मैं, जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ बस आपको उस तरीके से वीडियो को वीडियो को देखने के बाद ही आपको अपनी cake को रेडी कर लेना है, जो भी डेकोरेशन है वो आपको रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से मैं कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने तीन पीस में कट कर लिया है और बैक साइड से भी और साइड से भी। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे इसकी ड्रेस पहना रही हूँ और इस तरीके से मैंने इसको पानी की हेल्प से यहाँ पे चिपका लेंगे। यहाँ पे ब्रश के हेल्प से थोड़ा पानी लगा देंगे बैक साइड और फ्रंट में भी लगा देंगे। आप चाहे तो पूरी ड्रेस बना के भी पहना सकते हो, इस तरीके से भी पहना सकते हो। ये भी परफेक्ट तरीका है एकदम। इस तरीके से भी अच्छे से आपकी ड्रेस पहन पहना सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे मैं स्टिक कर लूँगी पानी से चारों तरफ से और पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से कट कर दूँगी। तो ये हमारे ड्रेस अच्छे से पहना के मैंने रेडी कर ली है और उसके बाद अच्छे से स्टिक कर देंगे। और साइड से आप यहाँ देख सकते हो कट भी मैंने रखा है, तो यानी कि हमारी ड्रेस अच्छे से रेडी हो गई है। उसके बाद यहाँ पे कॉलर बना लेंगे इसका। तो जो हमारा कॉलर होता है ड्रेस का उस तरीके से ही बना लेंगे। तो स्ट्रिप कट कर ली है, पानी की हेल्प से भी मैं इसको चिपका दूँगी। किस तरीके से चिपका रही हूँ आप यहाँ देख सकते हो। तो यहाँ से लेके मैं पूरा इस तरीके से चिपका लूँगी। तो यहाँ पे हमारी कराटे की ड्रेस जो है हमारी परफेक्ट बनकर रेडी हो जाएगी। इस तरीके से पोजीशन हम किस तरीके से रखेंगे, एक टांग ऊपर रखने वाले हैं इसकी, एक पैर ऊपर और एक टांग नीचे रखने वाले हैं। तो इस तरीके से टूथपिक, ये सॉरी वुडन स्टिक हम स्टिक कर देंगे, इसमें लगा देंगे, क्योंकि एक टांग के ऊपर ही हम इसको खड़ा करने वाले हैं। और उसके बाद यहाँ पर ब्राउन बेल्ट मैंने बना लिया है स्ट्रिप कट करके, इस तरीके से ब्राउन बेल्ट भी बना लेंगे। उसके बाद इसका बना लेंगे हम फेस। तो यहाँ पे हमारा बॉडी रेडी हो गई है, इसको रख देंगे साइड में। उसके बाद इसके हाथ बना लेंगे। हाथ बनाने के लिए यहाँ पे सेम साइज़ का मैंने fondant ले लिया है, रोल कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर चेक कर लेंगे, एक पोजीशन दे देंगे उसको। उसके बाद ये मैंने हाथ बना रही हूँ इसके, ग्लव्स टाइप का, थोड़ा मुट्ठी जैसा जो होता है उस टाइप से इसका हाथ लगना चाहिए, जो हमारे कराटे किट का होता है उस तरीके से पोजीशन हमने बना ली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे होल कर देंगे उसके हाथ के अंदर, जैसे जो स्लीव्स होती है तो लूज़ होती है कराटे किट की। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने दोनों हाथ बना के रेडी कर लिए हैं अच्छे से। तो यहाँ पे पानी की हेल्प से चिपका देंगे इस तरीके से, और दूसरा हाथ भी हम इस सेम तरीके से चिपका देंगे, जैसे आप जैसे आपको वीडियो में दिखाया है, बस आपको वीडियो के दिखाए हुए तरीके से ही आपको रेडी कर लेना है। तो ये हमारा सब कुछ रेडी हो गया। उसके बाद हम इसका फेस बना के रेडी करेंगे। तो फेस बनाने के लिए यहाँ पे स्किन कलर का fondant ले लिया है। स्किन कलर का fondant अगर आपको बनाना नहीं आता है या मार्केट में अवेलेबल नहीं है, नहीं मिल रहा है, तो इसकी भी लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। कैसे बनाते हैं स्किन कलर का fondant वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो लिंक पर क्लिक कीजिएगा और वहाँ से आप देख सकते हो इसकी वीडियो स्पेशल अलग से मैंने बनाई थी इसकी वीडियो। उसके बाद फेस मैंने कैसे बनाया है, किस फिंगर्स का यूज़ किया है, तो आप यहाँ देख सकते हो किस टूल का मैंने यूज़ किया है। सबसे पहले आपको उस चीज़ का ध्यान रखना है। और सर्कल जैसा फेस बनाने के बाद मैंने यहाँ पे उसकी आइज़ वगैरह भी बना दी अच्छे से, उसके हेयर बना देंगे।
आप तीन चार तरीके से हेयर इसके बना सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पे मैंने किस तरीके से हेयर बना के सिंपल तरीके से आपको बताया है। इस तरीके से आप उसकी हेयर बना के रेडी कर सकते हो। रोल किया, चिपका दिया बैक साइड में और टूल की हेल्प से उस पर लंबी लंबी लाइनें कर दी, जिससे हमारा एक हेयर का एक टेक्सचर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एडिबल food पेन कलर लिया है मैंने, इससे इसकी आईब्रोज बनाने के लिए। आप आइस भी बना सकते हो, पर मैंने यहाँ पे आईब्रोज के लिए ही लिया है। और उसके बाद यहाँ देख सकते हो हमारा फेस भी बहुत अच्छे से बन के रेडी हो गया है। आगे से थोड़ा सा खाली खाली दिख रहा है, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा fondant रोल करके वहाँ पे लगा दूंगी। तो यहाँ पे मैं आप देख सकते हो हमारा जो फेस है बन के रेडी हो गया है। मैंने बीच में टूथपिक डाल दी है, उसके बाद उसका हेड भी मैंने जॉइन कर दिया है, पानी की हेल्प से थोड़ा सा चिपका दिया। उसके बाद यहाँ पे मैं एक बना रही हूँ टेन नंबर का एक टॉपर बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक कटर का यूज़ किया है, तो यहाँ पे आपस में मैंने वुडन स्टिक के ऊपर चिपका दिया। तो यहाँ पर टेन नंबर लिख लेंगे हम अपने एडिबल food पेन कलर से। तो इसके बाद यहाँ पे मैंने खूब सारा fondant ले लिया है वाइट कलर का, क्योंकि थीम हमारी वाइट है। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ कराटे किट का जो कॉलर होता है, तो मैं बस वही बना रही हूँ। तो यहाँ पर एक स्ट्रिप कट कर लेंगे लंबी लंबी सी, और थिकनेस थोड़ी सी मोटी रखेंगे जैसे आप यहाँ देख सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे लंबी लंबी लाइनें कर देंगे। कराटे किट का जो हमारा कॉलर होता है और जो डिज़ाइन होता है, तो जो आपने देखा ही होगा, इस तरीके से मैं लंबी लंबी लाइनें कर लूँगी, जिसे बहुत अच्छा लगेगा। सिंपल लगाएंगे तो इतना मज़ा नहीं आने आएगा। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे आपको बता रही हूँ किस तरीके से मैं cake ke uper लगाने वाली हूँ। तो इस तरीके से पहले आपको डिज़ाइन सेट कर लेना है और, और उसके बाद ही अपने cake ke uper रखना है। तो मैंने किस तरीके से किया है आप यहाँ देख सकते हो बैक साइड से, और ये बेंड ना हो इसलिए मैंने यहाँ पे दो टूथपिक ऐड कर दिए हैं एक्स्ट्रा fondant लगा के, जिससे हमारा जो कॉलर का जो कॉलर है जो हमारा स्टैंड में रहे, पीछे की तरफ से झुके ना, इस वजह से अगर मेल्ट होने के चांसेस भी होंगे तो हमारा कॉलर एज it is ही रहेगा। और उसके बाद यहाँ पे मैंने स्ट्रिप कट करके ब्राउन बेल्ट लगा दिया। बहुत सिंपल तरीका है, बट इसकी रिकॉर्डिंग हो नहीं पाई तो मैं आपको बता नहीं पाई, कैमरा ऑफ हो गया था लास्ट मोमेंट पे, तो मैंने ध्यान नहीं दिया। उसके बाद सारे टॉपर्स लगा दिया वहाँ पे मैंने। उसके बाद हमारी cake का जो फाइनल लुक है आप यहाँ देख सकते हो। अगर इस टाइप की आपको थीम मिलती है तो आप इजीली कंप्लीट कर सकते हो। आज की cake का डिज़ाइन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thank you for watching.